ओम शांति। आज हमारा 100 दिन का, दो दिन का वरदान और आज 102 के दिन के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें उस राज के बारे में बताते हैं जिसको सारी दुनिया ढूंढ रही है कि कैसे हम अपने आप को मुक्त करें और परमात्मा की नज़र में गुणवान बने ताकि हम सिर्फ मुक्ति के ही नहीं भागीदारी, लेकिन सत्युग मतलब इस दुनिया में जब नई दुनिया स्वर्ग बनेगी कलयुग का विनाश होने के बाद में, उसके लिए भी हम तैयार हो जाएँ। तो उसका राज परमात्मा आज बताते हैं इस वरदान में। देखें बाबा कहते क्या है। बाबा कहते हैं संपूर्ण समर्पण की विधि द्वारा किसी भी कार्य में अगर हम जब तक हंड्रेड परसेंट ना दें, अपना शत प्रतिशत ना दें, तब तक हमारे अंदर वो सीरियसनेस नहीं आती है और हमारे अंदर वो लक्ष्य नहीं और लक्षण नहीं आते हैं जिसकी ज़रूरत होती है उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। तो जैसे कि किसी मैथमेटिशियन को चाहिए कि उसको दिन रात फॉर्मूलाज याद रहें, तो उसको वैसा लक्षण रखना पड़ता है। तो उसी तरीके से परमात्मा कहते हैं कि इस आध्यात्मिक जीवन में, ये जीवन जो कि सारी आत्माओं के लिए एक ही जीवन है, होना चाहिए, लेकिन कुछ समझते हैं कुछ नहीं समझते। तो बाबा कहते हैं संपूर्ण समर्पण करना है, उसकी विधि द्वारा सर्वगुण संपन्न बनने के पुरुषार्थ में सदा विजयी भव। जब तक संपूर्ण समर्पण नहीं करेंगे इस जीवन में, तब तक हमारे अंदर वो जो गुण है जो हम चाहते हैं कि हमारे अंदर से अहंकार हट जाए, क्रोध हट जाए, ईर्ष्या, घृणा, नफरत हट जाए, आलस्य, अलबेलापन जिसके बारे में हमने कल बात करी थी वो हट जाए, तो वो हटेगा नहीं। तो इसके विस्तार में चलें। बाबा कहते हैं संपूर्ण समर्पण उसे कहा जाता है। अभी है क्या चीज संपूर्ण समर्पण? मतलब कि कंप्लीटली अपने आप को समर्पण करना, परमात्मा के हाथों में सौंपना अपने आप को। अपने आप को मतलब अपनी आत्मा के मन और बुद्धि को सौंप देना परमात्मा के ऊपर। तो संपूर्ण समर्पण उसे कहा जाता है जिसके संकल्प में भी बॉडी कॉन्शियस ना हो। तो बॉडी कॉन्शियस एक बहुत बड़ा एक विस्तार है, लेकिन शुरुआत करें तो किससे होती है कि अपने आप को ना हम स्त्री या पुरुष समझें, मैं एक आत्मा हूं, तो वहां बॉडी कॉन्शियसनेस जानी शुरू होती है। क्योंकि शरीर और शरीर की बातें याद आने से ही, जिससे हमें मुक्ति चाहिए, तो शरीर और शरीर की बातें याद आने से मैं मन को कहाँ टिकाऊं, किसके ऊपर टिकाऊं, कहाँ अपने मन को मैं फोकस करूं। तो परमात्मा कहते हैं मुक्ति तो आत्मा को चाहिए, तो तुम अपने आप को आत्मा समझो, तब जाकर के ये शरीर की आकर्षण, शरीर की चीजें भूलनी शुरू होंगी, थोड़ा थोड़ा करके ये प्रोसेस है एक, क्योंकि हमने कई जन्म, परमात्मा कहते हैं कई जन्म हमने लिए हैं जिस कारण से हमारे अंदर अपने आप को शरीर समझने के संस्कार भर चुके हैं और जिस कारण से हमें ईर्ष्या, घृणा, नफरत आती है और हम दुनियावी बातों में फंसे रहते हैं और दुनियावी चीज़ों को देख करके ऊंच नीच की बातें करते हैं औरों के बारे में और स्वयं के बारे में भी। तो उसको छोड़ने के लिए, अपने अंदर फुल स्टॉप लगाने के लिए उस संकल्प को हमें अपने आप को बॉडी कॉन्शियसनेस से हटा करके आत्मा अभिमान कि मैं अगर आत्मा हूँ तो मैं परमात्मा का बच्चा हूँ, तो मैं इस धरती पर केवल कुछ समय के लिए एक मुसाफिर हूँ। तो ये सारी चीज़ों से मेरा लगाव मुक्त और ये सारी बातों से भी मेरा लगाव मुक्त हो जाए। तो बाबा कहते हैं अपने देह का भान भी अर्पण कर देना। सबसे मुख्य बात स्पिरिचुअलिटी मतलब आध्यात्म में है कि अपने देह का अहंकार, देह का भान अर्पण कर देना। मैं फलानी हूँ, है ना, मैं फलानी हूँ, मैं इसकी औरत हूँ, मैं इसकी बच्ची हूँ, मैं इस, ये मेरे पति है, वो ये पोजीशन में, ये डिजिग्नेशन में है, ये सारी बातें, या मैं फलाना हूँ, मेरी ये पोस्ट, ये पोजीशन है, मेरी इतनी हाई वैल्यू सोसाइटी में, ये सारी चीज़ें हमें कभी भी आध्यात्म में आगे बढ़ने नहीं देंगी, ये अपने जीवन में भी आगे बढ़ने नहीं देती हैं। तो परमात्मा कहते हैं <clears throat> मैं फलानी हूँ, ये संकल्प भी अर्पण कर संपूर्ण समर्पण होने वाले सर्व गुणों में संपन्न बनते हैं। तो अगर हमें परमात्मा के मार्ग में चलना है तो ये बहुत जरूरी है, नहीं तो हम बाहर की तरफ से तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं ना। हम रिलीजियसली अपने आप को अलग-अलग चीज़ों में डाल सकते हैं, जैसे कि कहते हैं जप करना, तप करना, भजन गाना, ये सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन परमात्मा कहते हैं जब तक तुमने अपने आप को आत्मा नहीं समझा, वो कर्तव्य करते हुए भी <clears throat> तब भी नाम मान शान की इच्छा होगी। धन से सेवा करी तो फिर मेरा नाम आना चाहिए, मेरी मान मेरी शान होनी चाहिए, और अगर किसी प्रकार से अच्छा बोला तो फिर मेरे को लोग पहचाने, मुझे जाने कि मैंने कितना किया है, कितनी सेवा करी है। ये सारी चीज़ें अगर हम लेते हैं इंसान से तो परमात्मा कहते हैं कि मैं तुम्हें दूं क्या फिर। तो बाबा कहते हैं इसलिए मैं फलानी हूँ, मैं फलाना हूँ, ये भूल जाओ, मेरे अंदर ये गुण है, ये सब कुछ है, किसने दिए सब कुछ, ये देने वाला कौन है उसको याद करो। और दिया किसको? शरीर को तो ये गुण नहीं होते हैं, क्योंकि शरीर तो मिट्टी में मिल जाता है। तो दिया किसको? आत्मा को दिया। तो आत्मा शरीर के द्वारा मैं ये गुणों को, इनको यूज करके, इस्तेमाल करके मैं सेवा कर रही हूँ आत्मा, ये याद रहे। तो परमात्मा कहते हैं ये संकल्प भी अर्पण कर संपूर्ण समर्पण होने वाले सर्व गुणों में संपन्न बनते हैं। तो अगर आपको ईर्ष्या नहीं आती किसी से, घृणा नहीं आती, आपको किसी के साथ में कंपटीशन नहीं है, आपका कंपैरिजन नहीं है, तो आप कैसे रहोगे? शीतल रहोगे अंदर से। तो आपके अंदर शीतलता का गुण आएगा, आप अंदर से संतुष्ट रहोगे, संतुष्टता का गुण आएगा। आप किसी के अंदर बुराइयां नहीं देखोगे देह अभिमान में आकर करके, तो आपके अंदर शांति रहेगी, तो आपके अंदर शांति का गुण आएगा, क्योंकि परमात्मा इन सारे गुणों के सागर हैं। तो उस अनुसार परमात्मा हमें ज्ञान दे रहे हैं कि जब मैं आत्माभिमानी रह करके शक्तिशाली रहता हूँ और मेरे अंदर सारे गुण हैं, तभी तो मेरी पूजा होती है। तो तुम भी अपने आप को जब आत्मा समझोगे, देह की बारों, बातों को भूलोगे, मैं फलाना हूँ, फलानी हूँ, तभी तुम्हारे अंदर वो सारे गुण आने शुरू होंगे। ना मैं किसी की बीवी हूँ, ना मैं किसी का पति हूँ, ना मैं बेटा हूँ, ना मैं एक फलाना हूँ, ढिमकाना, ये सब चीजें भूलनी पड़ती हैं, तभी मुक्ति मिल सकती है। उनमें कोई भी गुण की कमी नहीं रहती। जो सर्व सम, जो सर्व समर्पण कर सर्व गुण संपन्न व संपूर्ण बनने का लक्ष्य रखते हैं। जिनको समर्पण की इच्छा नहीं है, उनको मुश्किल लगता है, उनके अंदर गुण आने मुश्किल और मुक्ति मिलनी भी मुश्किल होती है। तो बाबा कहते हैं जो सर्व समर्पण कर, है ना, पहले तो अपने देह के भान को मैं फलाना हूँ, फलानी हूँ, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, ये तो छोटी छोटी बातें बाबा बता रहे हैं। जो सर्व समर्पण कर सर्व गुण संपन्न व संपूर्ण बनने का लक्ष्य रखते हैं, है ना, सारे गुणों से संपन्न, कंप्लीट और संपूर्ण कंप्लीट होने का लक्ष्य रखते हैं, तो ऐसे पुरुषार्थियों को बाप दादा सदा विजयी भव का वरदान देते हैं, है ना। जो इस लक्ष्य में आगे रहते हैं, देह अभिमान को छोड़ते हैं, उनके अंदर ऑटोमेटिकली गुण आते हैं और शक्तियां आती हैं। तो परमात्मा ऐसे तीव्र पुरुषार्थियों को सदा विजयी भव का वरदान देते हैं। सोचिए तो कितना बड़ा लक्ष्य, और छोटी सी बात क्या छोड़ना, देह अभिमान को छोड़ना। घड़ी घड़ी यही याद रखना कि मैं एक आत्मा इस शरीर द्वारा कर्म कर रही हूँ, कैसे कर्म, ध्यान देना। तो आज का ये वरदान बहुत महत्वपूर्ण वरदान, और आज का आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, स्टे प्रोटेक्टेड, घर में रहें। ओम शांति।